सर पर Helmet नहीं तो गाड़ी में पेट्रोल नहीं। अगर गाड़ी में पेट्रोल चाहिए तो सर पर Helmet होना बहुत ज़रूरी है। और अगर चाहते हैं कि आपकी गाड़ी में पेट्रोल हो और पेट्रोल पंप पर पेट्रोल भरवाने जाएं तो याद से Helmet जो है वो पहन कर जाएं, क्योंकि आपको मैं बता दूं कि डिप्टी कमिश्नर अनंतनाग ने एक सर्कुलर जारी किया है, यानी आप उसे एक ऑर्डर कह सकते हैं, वो जारी किया और तमाम अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में पेट्रोल पंप या जितने भी फिलिंग स्टेशन हैं जहां से आप पेट्रोल भरवा सकते हैं, उन्हें कह दिया है कि अगर टू व्हीलर यानी दो पहिया वाहन वाला अपने सिर पर Helmet ना पहनकर आए या उसके पीछे बैठा हुआ शख्स, जिसे आप दूसरा शख्स कहते हैं, उसने सर पर Helmet ना पहना हो तो टू व्हीलर वाले को पेट्रोल देने से मना कर दें और कह दें कि डिप्टी कमिश्नर अनंतनाग ने ये कहा है। यानी तमाम अगर मैं बात करूं वादी कश्मीर की, तो वादी कश्मीर में डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग में अब ये ऑर्डर पूरी तरह से इम्प्लीमेंट हो चुका है। चाहे पेट्रोल पंप हो, चाहे फिलिंग स्टेशन हो, आपको पेट्रोल नहीं मिल पाएगा। और आप ये कभी नहीं चाहेंगे कि आपकी जो बाइक है, टू व्हीलर है, वो घर पर ही खड़ी रह जाए। इसीलिए आपको ट्रैफिक नॉर्म्स का पूरी तरह से पालन करना होगा। और पालन किस तरह से करना है, जब भी घर से बाहर निकलना है सर पर Helmet होनी चाहिए। अगर दो शख्स बैठे हैं तो दोनों के सर पर जो है Helmet लगा हुआ होना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपने Helmet नहीं पहना तो आपको पेट्रोल नहीं मिलेगा। ऐसा रीज़न क्यों, मतलब ऐसा डिसीजन क्यों, माफ़ कीजिएगा, ऐसा रीज़न इसीलिए दिया और ऐसा डिसीजन किस लिए लिया, मैं आपको बताती हूँ। ये बताने का कारण ये है कि बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट जो है वो देखे जा रहे हैं और आए दिन आप देखते हैं कि एक्सीडेंट्स हो रहे हैं और ज़्यादातर टू व्हीलर्स हैं जिनमें उनकी जानें जो है वो जा रही हैं। इसलिए डिप्टी कमिश्नर अनंतनाग ने एक ऑर्डर जारी करते हुए कहा कि अगर आपको पेट्रोल चाहिए तो आपको सर पर Helmet लगाना है। और मैं आपको बता दूं कि तमाम यहाँ पर कहा गया है कि जितनी भी अथॉरिटीज़ हैं उनको प्रिवेंटिव मेजर को ध्यान में रखना है। पूरी तरह से पेट्रोल पंप हो या फिलिंग स्टेशन हो, वहाँ पर सीसीटीवी कैमरों की जो है तैनाती कर दी जाए ताकि कोई भी दो पहिया वाहन वाला वहाँ पर जो है पेट्रोल बिना Helmet के ना लेकर जाए। और डिप्टी कमिश्नर अनंतनाग ने साफ तौर पर यह कह दिया है कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हम कभी भी जो है वो क्रॉस चेक कर सकते हैं। अगर कोई आपके यहाँ से विदाउट Helmet पेट्रोल भरवा कर जाएगा तो अंडर सेक्शन 188 आईपीसी या तो उस पर, यानी जिसने पेट्रोल भरवाया उस पर भी, और अगर आप पेट्रोल देते हैं उस पर भी। यानी आप कभी नहीं चाहेंगे कि एक पेट्रोल के लिए, मामूली से पेट्रोल के लिए आपके ऊपर जो है किसी भी तरह की कार्रवाई हो। सेक्शन 188 सीआरपीसी के तहत आप पर कार्रवाई होगी। अगर बिना आपने Helmet लगा हुआ किसी को पेट्रोल दिया तो आपका पेट्रोल पंप भी बंद हो सकता है, आप पर भारी भरकम फाइन भी हो सकता है और आपको जो है जेल भी जाना पड़ सकता है। इसलिए किसी भी ऐसे राइडर को आप जिसने Helmet नहीं पहना हो उसे पेट्रोल ना दे। अनंतनाग के जो डिप्टी कमिश्नर है उन्होंने इस ऑर्डर को निकाला। इस ऑर्डर को आप जल्द से जल्द जो है लोगों में इंप्लीमेंट भी करवाना है उन्होंने, और आप लोग भी इस ऑर्डर को शेयर करें ताकि डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग के लोग जो है वो समझ आए। सिर्फ ऐसी अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में ही नहीं होने चाहिए, जितने भी तमाम डिप्टी कमिश्नर हैं उन तमाम डिप्टी कमिश्नर्स को जो है यहाँ पर ऐसा ऑर्डर निकालना चाहिए कि कोई भी अगर आपको सड़क पर दिखता है उसे आप गाड़ी ही ना चलाने दो जिसने Helmet नहीं पहना।